वेलकम बैक डियर सब्सक्रेबर्स तो आज की इस वीडियो पर में आपको दिखाने वाला हूँ VN एप में कैसे आप ट्रेंडिंग HDR ब्राउन कलर वीडियो एडिटिंग कर सकते हो तो वीडियो को लाष्ट तक जरूर से देखना इस वीडियो पर में आपको एक न्या तरीखा दिखाया हूँ HDR ब्राउन कलर वीडियो एडिटिंग करने का और बहुत ही आसान भासा में समझाया हूँ तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो वीडियो को एडिट करने वाले हम वीएन एप में तो सबसे पहले आप अपने वीएन एप को ओपिन कर ले ना अगर आपके पास वीएन एप नहीं है तो आप इसे गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकतो यह बिल्कुल फ्री वीडियो एडिटिंग एप है जब आप यसे ओपिन करोंगे कुछ ही ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा देन आपको यहाँ पर प्लेस वाले बॉटन को पर क्लिक करना है उसके बाद निज्व प्रजेक्ट के ओपर क्लिक करना है और वीडियो वाले सेक्शन में ही रहके आपको अपना वीडियो को चाहोगे लाइक यह वाले वीडियो में एडिट करने वाला हूं तो इसे सेलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद next के उपर क्लिक कर देंगे तो हमारे जो वीडियो होगा वह यहाँ पर एड हो जाएगा आप देख सकते हो ठीक है वीडियो एड हो जाए दिन आपको यहाँ पर लास तो फर्स्ट टेप में आपको यह जो फिल्टर का आप्शन देखनों को मिल रहा है इसके उपर आपको क्लिक करना होगा और अड़ जस्ट के उपर आपको आजाना है देन इसमें आपको यह जो एक्सपोजर है कॉन्ट्रास्ट है ब्राइटने से चुरेशन यह सब को आप वीड़ो को एकौड़िंग अड़् जैस्ट करते लेना लाइक हैंक यहाँ पर एकस्पोजर को थोड़ा इंक्रीज कर देते हैं उसके बाद और आप आपने कर लेना यह उतना इंपर्टेंट नहीं है जो इंपरेंट वह हमारा सारपें सार पेन को पर आपको आतरा मैक्स का है ठीक आप देख सकतो इतना मैक्स करने पर काफी बहड़ियां लग रहा है तो हम इतना ही रखते हैं आपके वीडियो में जितना अच्छा लगता है मतलब यह स्टार पेन इफेक्ट आ जाता है उतना आप इसे इंक्रीज कर देना लेक आप देख पार हो इतना में हमारे काफी इन्हेंस हो चुकी है तो सबसे पहले आपको अपने वीडियो की क्वाइलिटी को इन्हेंस कर लेना है उसके बाद इस वीडियो को एक्सपोर्ट करना होगा तो यह जो एक्सपोर्ट वाल बटन आपको देखने को मिल ला है इसको पर क्लिक करना है और इसे 4K में एक् 60 Btrade को बस आप यहां से 50 का स्पास रख देना और उसके बाद इसे एक्सपोर्ट करदेना तो आपको जो फोर्स ट्रेप होगा वह यहां पर complete हो जाएगा ठीक है export का processing complete हो जाए देन उसके बाद मैं आपको यहाँ पर second step दिखाता हूं second step में क्या करना है वो मैं आपको बताता हूं तो exporting हमारे complete हो चुक है अब आपको इसे done कर देना है और अपने vn app को close कर देना है और आपको open करना है light motion क्योंकि यही light motion की मदद से हम HDR effect अपने वीडियो को पर apply करेंगे ठीक है तो अगर आपके पास light motion नहीं तो आप इसे Google Play Store से install कर सकतो या फिर आप मुझे Instagram पर message कर सकतो light motion के बारे में जानने के लिए ठीक है मतलब सबसे पहले आपको light motion को open करना है second step में यहाँ पर प्लस वाले बटन को पर click करके एक project बनाना होगा तो इसको पर click करना और आपको वीडियो का ratio होगा उसे आपको यहाँ सब्सक्राइब करना है लाइक हमारे वीडियो का रिशना इस्टो 60 ने तो इसे सब्सक्राइब कर लेंगे और create project को उपर click कर देना है आपका प्रोजेक्ट यहाँ पर बन जाएगा अब आपको यहाँ पर अपनी वीडियो को add करना है ठीक है तो वीडियो एडिक करना है उस यहाँ पर add हो जागा आप देख सकतो अब इसके ओपर HDR effect apply करने के लिए आपको description में जाना है एंड डिस्क्रिप्शन में एक XML फाइल का लिंक मिल जागा ठीक है उस XML फाइल के मदस्ते जस्ट एक क्लिक में आप HDR effect apply कर सकतो तो आपको description box में जाना है एंड वहाँ पर आपको त्री डॉट को पर क्लिक करना है एंड यहाँ डाउनलोड का option मिलेगा इसको पर क्लिक करके जस्ट इसे आप डाउनलोड कर सकते हो जैसे कि आप देख पार यह डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है अब यह डाउनलोड हो चुका दिन आप अपने file manager को open करना और folder वाले section मे नाके जस्ट डाउनलोड आले folder में चले जाना क्योंकि यहीं पर डाउनलोड होने के बाद हमारे video बगएर सारा चीज आता है तो इसमें आप जाना एंड उसके बाद यहां से XML file को आप सेलेक्ट कर लेना यह वाला ठीक है इसे सेलेक्ट कर लेना है उसके बाद सेंड को पर लिए को क्लिक करना है और यहां पर लाइट उनकों सना यागा अ लांजान को पर क्लिक कर्देना तो यह जो एक्सैमेल फाइल होगा वह आपके आलॡई्मेल संस्काया कि अद हो जाएगा नव अब आप अपने अलायज संको ऑपिन करना और यहां पे आपको यह प्रोजेक् देखनें पनीलों बातरो इन तीनों रEKT jaagal को आपको कॉपी करता है कापी करना इक यहां आपको लांड करना होगा ओर तीनों को पर अपलाय हो चुक है अब यह जो HDR इफेक्ट वह हो सकता आपके पूरे वीडियो पर अपलाय हो जाए पूरे वीडियो पर ना भी अपलाय हो जिसे कि इतना ही दूर तक हुआ तो पूरे वीडियो में करने के लिए आप फिर से इन तीनों को सेलेक्ट कर लेना पूरे वीडि ग्लिक करना करके copy कर लेना अपने फाइल में आपको आना है और आपको जो भीडो होगा है अगर आपको लगता है कि इस नुक्र सब्सक्राइब यहाँ ने कम कर सेक्टों लाइक इतना रख लेते हैं फर्फेक्ट लग रहा है ठीक है इन आपको बैक कर देना है उसके बाद आपको अपनी एक्सपोर्ट करन형 वाले ब्लेकिन क्या करना है और कैसे करना है ओके अब आपको सेव के ऊपर क्लिक कर देने या आपकी डिवैस में से वह जाएगा फिर आपको यहाँ पर open करना है विंक एप अब बोलोगे यह विंक एप क्या है और कहां मिलेगा तो ये एक वीडियो का क्वालिटी इन्हेंस करने वाला एप है और ये जो एप है वो आपको gate apps में मिल जाते है जैसे हमारी डिवाइस में प्लेश्टोर होता है ना उसी तरीक से गेट एप्स भी होता है आपको देखना अपने डिवाइस में और अगर आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मेसेज करी सकते हो मैं वहाँ पर आपको इसके बारे में बता दूँगा मतलब थार्ड टिप में आपको विंक एप को ओपिन करना है कु इसको पर कलिक करने बाद अभी जो आपको विडुँट एकस्पोर्ट हुए उससे आपको जस्ट सेलेक्ट कर लेना होगा तो सेलेक्ट कर लेंगे एंड ड़न कर देना मतलब कि जस्ट ओके कौपर आपकर क्लिक कर तो आट्टो में टेकल यहां पर प्रोसेसिंग होने लेग तो यह processing हो जाए उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं क्या करना है तो processing complete हो चुका है and यहां आप देख सकते हैं यह हमारा पहले से वीडियो को पर effect तो apply था ही अब यहां पर हमारे वीडियो अस्मूथ भी हो गया आप देख पार हूं ठीक है मतलब काफी कमाल का इस तरीक से आपको यह जो वीडियो है आपका edit हो जाएगा देना आपको save को पर click कर देना वीडियो editing हमारे complete हो चुक है उसके बाद home के उपर click करना अगर आप चाहो तो आप क्या करना quality restoration को पर फिर से click करके try now को पर click करके अभी जो वीडियो export हुआ ना उससे आप सेलेक्ट कर लेना तो इससे और आपको जो वीडियो को अस्मूथ हो जागा मतलब दो बार यह process करोगे ना तो आपको वीडियो देखने में काफी कमाल करेगा ठीक है तो इसलिए आप इससे दो बार कर देना and उसके पाद वीडियो एडियो हो गई हमारी processing complete हो चुकवा एंड आप देख सकते हो और वीडियो अस्मूथ हो गया ठीके तो इस तरीके से आप अपने वीडियो को अस्मूथ कर सकते हो and quality भी in-and-s हो जाता है आप देख पार कितना कमाल के लगा यह हमारी वीडियो ओकी तो इस त मिलते नेक्स्ट वाली व्‍ट वाली वीडियो में तब तक के लिए भायबाय अगर वीडियो पसंद आया हो या फिर सारा स्टेप आपको समझ आ गया तो फो लाइक के जरूर से करना कुछ छे हम्धे और से कमेड़ भी कर सकते हो छो